तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को सबसे पहले John Cena से। तो आपको मालूम है कि John Cena जो है करेंटली अपने WWE रन के साथ डन हो चुके हैं। उनका जो है WWE रन था क्राउन जूल तक का वो खत्म हो चुका है। इसके बाद एक होप थी कि अगर ये हॉलीवुड वाली स्ट्राइक कंटिन्यू होती है तो मे बी John Cena जो है समहाउ सर्वाइवर सीरीज में भी अपीयर हो जाए, किसी तरीके से जुगाड़ वगैरह लग के WWE इनके इस रन को थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दे। लेकिन अब ये चीज़ पॉसिबल नहीं है क्योंकि जो स्ट्राइक है वो हो चुकी है खत्म। जस्ट सुबह सुबह न्यूज़ निकल के सामने आई कि जो सैग एफ्ट्रा या जो भी ऐसा करके स्ट्राइक है हॉलीवुड वालों की, राइटर एक्टर्स की, वो हो चुकी है ख़त्म। एंड ये जो है एक प्रॉपर डील पे आ चुके हैं, एग्रीमेंट पे आ चुके हैं। That means कि अब जो वर्क है वो पहले की तरह ही स्टार्ट हो जाएगा। तो अब जो है John Cena वापस नहीं आने वाले। वापस नहीं आने वाले से मतलब ये नहीं कि कभी नहीं आएंगे। ऑब्वियसली John Cena जैसे पहले जो है ब्रेक ले लेकर आते थे वैसे तो आएंगे ही आएंगे। हालांकि वो भी चीज़ ज़्यादा टाइम तक चलने वाली है नहीं, John Cena भी काफ़ी जल्दी रिटायरमेंट लेंगे WWE से। तो ऐसे में John Cena पहले जैसे आते थे मनी इन the bank के आसपास जिस तरीके से आते हैं उसी तरीके से आ गए तो आ गए, वरना तो फिर भाई इससे रिटायरमेंट है वो अलग चीज़ है। तो अभी के हिसाब से जो होप्स थी कि क्राउन जूल के बाद भी सीना में भी अपीयर हो, वो तो अब भाई देखो खत्म हो चुकी है क्योंकि ये होप्स डिस्ट्रॉय कर दिए इस डील ने, इस एग्रीमेंट ने, एंड Hollywood Strikes जो है ख़त्म हो चुकी है अनफॉर्चुनेटली। <laughs> आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि गाइस अपनी जुड़ी हुई है रेसलमेनिया वीकेंड को लेके। तो wrestlemania 40 धीरे धीरे करीब आ रहा है। धीरे धीरे से मतलब ये नहीं है मेरा कि बहुत ही धीरे धीरे, टाइम तो भाई इस तरीके से बीत रहा है पूछो ही मत, मतलब ऐसा लगता है अभी अभी पलक जब को एक महीना बीत जाएगा, तो टाइम जो है भयंकर बीत रहा है। एंड रेसलमेनिया 39 जस्ट हुआ था, 40 की तरफ हम लोग देख रहे हैं। रॉयल रंबल जो है अभी सर्वाइवर सीरीज के बाद का अगला पीएलई होगा। तो WWE ने रेसलमेनिया वीक के जो इवेंट्स है वो अनाउंस कर दिए। अब आपको मालूम है कि रेसलमेनिया वीक कितना ज़्यादा बिजी होता है, कितनी सारी चीज़ें चल रही होती है, कितने सारे शोज़, कितने सारी चीज़ें होती हैं भाई। तो अभी जो WWE ने वो शोज़ अनाउंस कर दिए हैं। ये शोज कौन कौन से हैं वो मैं आपको बता देता हूँ एंड रेसलमेनिया वीकेंड में क्या क्या होने वाला है। तो पहले तो भाई देखो रेसलमेनिया तो वैसे होने ही वाला है, वो तो हम सबको मालूम है। ऐसे में जो 5 अप्रैल वहाँ पे होने वाला है स्मैकडाउन और हॉल ऑफ फेम। अभी WWE जो हॉल ऑफ फेम और स्मैकडाउन एक ही साथ कराती है, स्मैकडाउन खत्म होने के बाद तुरंत हॉल ऑफ फेम। तो ये जो अपने इंडिया में पाँच अप्रैल यहाँ पे दिखा रहे हैं ना, तो अपने यहाँ छः तारीख को आएगा अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। इसके बाद जो है नेक्स्ट ही स्टैंड एंड डिलीवर जो है वो आने वाला है यूएसए में छः को, यानी अपने यहाँ ये सात को आएगा। अब रेसलमेनिया नाइट वन और ये स्टैंड एंड डिलीवर ये दोनों जो है ना सेम दिन पे आने वाले हैं। स्टैंड एंड डिलीवर बिल्कुल सुबह आएगा, एकदम अंधेरी रात वाले सुबह में। एंड ये जो अपना I guess WrestleMania है वो वही नॉर्मल अपना पाँच साढ़े पाँच वाली टाइमिंग से आएगा। तो जो स्टैंड एंड डिलीवर है और रेसलमेनिया नाइट वन है ये दोनों एक ही दिन आते हैं हमेशा की तरह, तो यही कुछ होगा। एंड उसके बाद नाइट टू होगा रेसलमेनिया का आठ तारीख को, and then Monday night Raw India में नौ तारीख को होगा, लेकिन यहाँ पे आठ को है तो ऑब्वियसली ये एक दिन पीछे चलते हैं। तो ये कुछ है रेसलमेनिया वीक का शेड्यूल। इनके हिसाब से देखें तो पाँच अप्रैल को स्मैकडाउन और हॉल ऑफ फेम, उसके बाद NXT stand and deliver, then उसी दिन होगा रेसलमेनिया नाइट वन, उसके बाद अगले दिन WrestleMania night two, एंड उसके बाद मंडे अप्रैल एट को रॉ आफ्टर मेनिया। तो ये जो है WrestleMania week का पूरा शेड्यूल कुछ इतना बिजी होने वाला है। ये सारे इवेंट्स फिलाडेल्फिया से होंगे ऑब्वियसली। एंड यहाँ पे जो है लोगों को काफ़ी बोनस भी मिलता है, मतलब लोगों को काफ़ी प्रॉफिट भी मिलता है। एक दो टिकट खरीद लिए तो भाई एक्स्ट्रा सेल मिल जाती है, छूट मिल जाती है अगले टिकट्स के लिए। तो इसलिए रेसलमेनिया वीकेंड जो है लोगों के लिए काफ़ी अमेजिंग भी होता है, एंटरटेनिंग भी होता है, WWE के लिए भी काफ़ी प्रॉफिटेबल होता है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है LA Knight को लेकर। तो कल रात को मैंने आपको एक अपडेट बताई थी LA Knight को लेकर, जो कि बुकर टी की तरफ से आई थी बेसिकली निकल के सामने, किसी ने रिपोर्ट वगैरह नहीं करा था। उन्होंने कहा था कि उन्हें सुनने को मिला है कि LA Knight का जो एटीट्यूड है वो बैक स्टेज काफ़ी बुरा है, यानी कि कुछ लोगों ने, कुछ रेसलर्स वगैरह ने उनको इन्फॉर्म करा है कि इस बंदे का जो एटीट्यूड है बैक स्टेज बिल्कुल अच्छा नहीं है। वो कहते हैं कि देखो भाई, अगर लोगों को एटीट्यूड पसंद नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर बॉस को यानी ट्रिपल एच को पसंद है देन एवरीथिंग is fine. तो बेसिकली ये जो है एक नैरेटिव सेट करना चाहते थे कि जो LA Knight है उनका attitude behind the scenes back stage जो है काफ़ी बुरा सा है। तो ये जो है एक नैरेटिव सेट करना चाहते थे। उस टाइम पता नहीं था कि ये सही में ऐसा है या फिर नहीं है, तो मैं कुछ कह नहीं पा रहा था। लेकिन अभी जो है कन्फर्मेशन आई है बूजर की तरफ से कि ये जो बात है बुकर टी ने कही है वो बिल्कुल जो है गलत है। LA Knight एक काफ़ी कूल गाय हैं बैक स्टेज एंड काफ़ी अच्छी इन्वॉल्वमेंट है उनकी बाकी लोगों के साथ। कोई भी जो उनसे इस तरीके से नहीं बात करता या फिर ये किसी से उस तरीके से बात नहीं करते जिससे लगे कि अरे भाई ये तो इसका एटीट्यूड काफ़ी बेकार है। WWE के अंदर यूजुअली ये चीज़ें बहुत रेयर है, बहुत रेयर है, बहुत कम लोगों के साथ ये होती है। पहले बहुत होती थी, पहले जो माहौल ऐसा होता था, लेकिन अभी बैक स्टेज का माहौल काफ़ी डिफरेंट है। लोग जो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट रखते हैं, बिल्कुल एक दूसरे के साथ जो अच्छे से रहते हैं। एंड बूजर का कहना है कि ये जो एक्यूजेशंस लगाए गए हैं बुकर टी की तरफ से LA Knight के ऊपर, उनका कोई भी बेस नहीं है, बेसलेस ये एलिगेशन है। एंड LA Knight का जो एटीट्यूड है काफ़ी अच्छा है एंड लोग जो है उसे अप्रिशिएट भी काफ़ी करते हैं। खैर गाइस आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Damian Priest के बारे में। तो रिसेंटली Damian Priest जो है भाई फैंस काफ़ी अनॉय हो चुके हैं, specially money in the bank वाली सिचुएशन की वजह से। लोगों को अब ये चीज़, ये एंगल पसंद नहीं आ रहा है कि भाई ये मनी इन द बैंक वाला क्या एंगल है, या तो कैश इन कराओ या तो नहीं तो हटाओ भाई, क्यों करना ये। तो ऐसे में जो है मैं आपको बता दूं गाइस कि फैंस भले ही Damian Priest से थोड़े खफा हैं, और Damian Priest से भी इसलिए नहीं खफा हैं क्योंकि Damian Priest कुछ गलत कर रहे हैं, बुकिंग उनकी थोड़ी सी लैकलस्टर चल रही है, लेकिन WWE जो है ना गाइस काफ़ी सेटिस्फाइड है Damian Priest से, यानी कि, अ, काफ़ी बिहाइंड द सीन्स लोग हैप्पी हैं Damian Priest की परफॉर्मेंस से एंड जिस तरीके से वो आउटकम्स चाहते हैं उस तरीके के आउटकम्स इनको मिल रहे हैं Damian Priest से। तो उनके अकॉर्डिंग अगर चीज़ें सही चल रही है तो ये बुकिंग ऐसे ही कंटिन्यू होगी। एंड अपडेट का कहना है कि उनके अकॉर्डिंग जो चीज़ें हैं वो काफ़ी सही चल रही हैं, वो काफ़ी सेटिस्फाइड है, काफ़ी खुश है बैक स्टेज Damian Priest की, अ, परफॉर्मेंस से एंड उनके सेगमेंट्स वगैरह से, जिस तरीके से वो अपने सेगमेंट्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है मंडे नाइट रॉ को लेकर। तो अभी हम लोग काफ़ी कुछ देख रहे हैं कि भाई चीज़ें जो सेक हो रही है, स्मैकडाउन आने वाली है यूएस नेटवर्क पे अगले साल, एनएक्सटी जाने वाली है सीडब्ल्यू नेटवर्क पे। मंडे नाइट रॉ को लेकर अभी तक कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है, धीरे धीरे आ जाएगी। लेकिन एक छोटी सी रूमर है वो मैं आपको ज़रूर से बताना चाहूँगा, मंडे नाइट रॉ के नेटवर्क चेंज को लेकर। बताया जा रहा है not confirmed but hearing a small murmur from a source that WBD is in talks with WWE to bring Raw to TNT or TBS in 2024. The AEW renewal seems dead in the water at this point is the wording used. The WWE deal would also see the network move to Max in 2025 if this happened. तो बताया जा रहा है कि जो WBD है ना, और WBD के अंदर TNT and TBS आते हैं अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, ये चाहते हैं कि जो WWE Monday Night Raw है वो जो है 2024 में या तो TNT पे आए या तो TBS पे आए। अब अगर आपको नहीं पता तो TNT TBS network ये वही है जहाँ पे जो है AEW अपने डायनामाइट वगैरह शोज को टेलीकास्ट करती है। बताया जा रहा है कि जो AEW का कॉन्ट्रैक्ट खत्म होगा तो AEW के लिए जो रिन्यूअल है ये लोग प्लान नहीं कर रहे हैं, यानी कि AEW को अपने नेटवर्क से हटाना चाहते हैं। ये जो है AEW को अपने नेटवर्क पे अभी और कंटिन्यू नहीं करना चाहते हैं, बल्कि मंडे नाइट रॉ लाना चाहते हैं। एंड साथ में ये भी बताया जा रहा है कि इनका जो एक बिगेस्ट नेटवर्क वाला चैनल है मैक्स, इस पर ये लोग 2025 में मंडे नाइट रॉ को लेके जा सकते हैं अगर इन्हें डील मिलती है तो। तो ये कुछ है, एक मरमर है, एक रूमर वगैरह है जो कि निकल के सामने आई है और अभी के हिसाब से, अभी एक कंफर्म नहीं है, कॉन्क्रीट नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन अभी इसके चांसेस हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में जो कि है Undisputed चैंपियनशिप के No.1 contendership match को लेके। एक No.1 contendership match हो सकता है Undisputed चैंपियनशिप के लिए। बेसिकली Undisputed चैंपियनशिप के लिए कौन चैलेंज करेगा उसके लिए। तो ये मैच अभी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये मैच हो सकता है अराउंड एलिमिनेशन चेंबर। ऑलरेडी आपको पता है कि cody rhodes जो है roman reigns के लिए फ्रंट रनर है, लेकिन अगर उनको रोमन से भिड़ना है तो उन्हें अपॉर्चुनिटी अर्न करनी पड़ेगी। रोमन ऐसा नहीं देंगे मौका। रोमन के पास एक बहुत अच्छा आर्ग्यूमेंट है कि तुम्हें पिछले साल मैंने ऑलरेडी हराया है तो मैं तुम्हें क्यों दोबारा से ये मौका दूँ। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है कि cody rhodes जो है रॉयल रंबल जीत सकते हैं, बट बताया जा रहा है कि रॉयल रंबल कोडी जीतेंगे नहीं। तो अब बचे सिर्फ दो ऑप्शंस, या तो cody Rhodes elimination chamber match में पार्टिसिपेट करेंगे अगर W W elimination chamber match ऐसा बनाती है कि विनर रोमन को फेस करेगा मेनिया में, या नहीं तो एक सिंपल ट्रिपल थ्रेट या फिर वन ऑन वन कंटेंडरशिप का मैच होगा एलिमिनेशन चेंबर में, उसमें जो जीतेगा वो फेस करेगा रोमन को। अब देखो भाई, एलिमिनेशन चेंबर मैच होगा तो 5 और अपोनेंट्स होंगे cody rhodes के, तो वो तो एक बहुत अलग चीज़ हो गई। लेकिन अगर सिंगल्स मैच होता है या फिर ट्रिपल थ्रेट, तो मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आप किसके अगेंस्ट देखना चाहोगे कि cody rhodes इस No.1 contendership match में पार्टिसिपेट करे। अपने ओपिनियंस कमेंट करके बताना जरूर से। इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स, आई होप्स आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। मिलता है अपने नेक्स्ट काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।